हमारे भारतीय सुनने वालों को हॉलैंड से नमस्कार और आदर मिले। ये आदर और बहुत ही आनंद की बात है कि पंडित रविशंकर आज हॉलैंड से भेंट करते हैं। पंडित जी, आपको विदित हो कि इस देश में भारतीय संस्कृति का स्थान बहुत ऊंचा है। आप बताइए, ये पहली बार है कि आप इस देश से भेंट करते हैं?
जी नहीं, मैं पहला यहाँ आया था तब मेरा उम्र बारह साल की थी और मैं अपने बड़े भाई साहब श्री उदय शंकर जी का ग्रुप में आया था।
अच्छा। अच्छा।
उसके बाद भी कई दफ़े और आया, लेकिन अपने आप मतलब मैं अपने अकेले अपने साथियों के साथ ये पहली बार आया।
जी। अच्छा।
जी।
अब तो कितने दिन हुए कि आप और श्री चतुरलाल तथा श्री मलिक जो आपके साथ बजाते हैं भारत से रवाना हुए रवाना हुए?
जी, हम भारत छोड़े करीबन आठ महीने हो गए और वहाँ से पहले ही हम इंग्लैंड आए।
अच्छा।
वहाँ लंदन, ऑक्सफोर्ड, कैम्ब्रिज में काफ़ी प्रोग्राम हुए। पेरिस में भी एक तीन चार कॉन्सर्ट हुए। उसके बाद ही हम यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका चले गए। वहाँ हम करीब समझिए कि साढ़े छः महीना रहे। वहाँ से तो लोग छोड़ते ही नहीं थे, इतना वहाँ हमारा सफलता हुई और सब जगह संगीत के प्रचार भी बहुत अच्छा हुआ और वहाँ से बहुत ही सम्मान मिला।
ऐसा।
वहाँ न्यूयॉर्क में ज़्यादा हम लोग थे, बड़े बड़े कॉन्सर्ट हॉल जैसे टाउन हॉल, कॉफमैन हॉल, वहाँ सब जगह प्रोग्राम हुए।
अच्छा।
और रेडियो, टेलीविज़न, यूनिवर्सिटीज़, स्पेशल जित जितने वहाँ के संगीत के विद्यालय हैं वगैरह, वहाँ सब जगह प्रोग्राम हम दिए और लेक्चर, डिमॉन्स्ट्रेशन वगैरह दिए। कैलिफोर्निया तक भी हम लोग गए, वहाँ भी बहुत ज़ोर रहा प्रोग्राम। फिर हम वहाँ से कनाडा गए। कनाडा में पहले तो सीबीसी बोल के वहाँ जो कैनेडियन ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन है, वहाँ ख़ास प्रोग्राम हुआ टीवी में यानी टेलीविज़न में। और फिर वहाँ नेशनल फिल्म बोर्ड है, वहाँ दो फिल्म में मैंने म्यूज़िक दिया और वहाँ प्रोग्राम भी बहुत जमे। तो ये सब के बाद अभी हम यूरोप वापस आए हैं, करीबन दो हफ्ते हुए और पहले ही हम हॉलैंड आए। और यहाँ तो आप जानते ही हैं कि प्रोग्राम यहाँ बहुत ही अच्छा जमे सब जगह और यहाँ के लोग बड़े प्रेमी लोग हैं और संगीत और हमारे कला का आदर करते हैं।
अच्छा, ये बहुत खुशी की बात है। अच्छा। जी, आपकी मेहरबानी।
अब हम यहाँ से यहाँ से हम जाएंगे अब लंदन। वहाँ तीन कॉन्सर्ट है। वहाँ श्री मेनुहिन जो हैं प्रख्यात बेहाला वादक और हमारे मित्र भी हैं, वो हमें हमारे कॉन्सर्ट में प्रिसाइड करेंगे।
अच्छा।
उसके बाद लंदन के बाद हम वेस्ट जर्मनी जाएंगे। वहाँ कम से कम तीन हफ्ता टूर है। हर हर एक बड़ा शहर जितना है वेस्ट जर्मनी में और वेस्ट जर्मनी के बाद हम पेरिस आएँगे, वहाँ बहुत बड़ा एक कॉन्सर्ट है। पेरिस के बाद फिर मेरे ख्याल ब्रसेल्स, रोम वगैरह होते हुए अगस्त के महीना के करीब हम हिंदुस्तान वापस जाएँगे।
हम आपको बहुत सफलता चाहते हैं और यदि अवसर मिलेगा मैं आपसे एक प्रश्न करना चाहता हूँ और यह है, आप तो कह सकते हैं कि इस देश की जनता के सुनने वाला आपका संगीत समझ सकते हैं।
जी हाँ।
ये आपको कैसा अनुभव है? जब आप बजा रहे होंगे तो लोग आपको कैसे लगते हैं? और एक स्पर्श किसी प्रकार का परस्पर मिलन है? तब।
जी हाँ, मैं समझा आप जो कहना चाहते हैं। एक बात है कि जैसा ये ख़ास करके यूरोप है, यूरोप तो एक बहुत ही पुराना संस्कृति यहाँ है और ख़ास करके हॉलैंड हुआ, जर्मनी हुआ, कुछ देशों में मैं पहले से ही देखा कि यहाँ के लोग भारतीय कला बहुत ही ए, मतलब जानते हैं, समझते हैं।
जी। हाँ।
ये हम हम नहीं कहेंगे क्योंकि समझने की बात तो तब होता है कि जब आप काफ़ी सुने और जब कि जिसको कहते हैं कि फैमिलियरिटी एक हो जाए, तो समझने का तो इतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन कि समझने की कोशिश जो है और जो प्रेम भाव है वो बहुत एक ख़ास चीज़ है जिससे कि बाद में इंसान समझ भी सकता है।
अच्छा। जी। अच्छा।
तो ये यहाँ बहुत मिला। और इससे भी ज़्यादा अगर आप बुरा न माने तो वहाँ हमें देखने में आया, जैसे अमेरिका में, वहाँ के लोग बड़े क्या कहना चाहिए, बहुत ही इमोशनल हैं।
हाँ। जी हाँ, दिल दिल से अपने दिल से।
और जी हाँ, और वहाँ समझे ना समझें, एक वहाँ कुछ क्या कहते हैं पागलपन बहुत है। कोई भी अच्छा नया चीज़ सुने तो उसको पर बहुत वो लोग खुश होते हैं। और ख़ास करके वहाँ एक बात में अच्छा भी रहा बुरा भी रहा, क्योंकि वहाँ थोड़ा जैज़ म्यूज़िक का प्रचार ज़्यादा होने की वजह से वो हमारे संगीत को ज़्यादातर समझते थे कि जैज़ म्यूज़िक के माफ़ी की है, क्योंकि हमारे म्यूज़िक में भी जैसा है जैज़ में भी थोड़ा बहुत इम्प्रोवाइज़ करते हैं, इम्प्रोविज़ेशन जिसको कहते हैं, जी हाँ।
हम्म। हाँ हाँ ज़रूर।
और लय के मामले में जैसा खूब रिदमिक, बहुत एक्साइटिंग, हाँ, वो जैज़ में बहुत है।
ताल हाँ।
तो ये दो चीज़ मिलता जुलता है, इसलिए वहाँ के लोग काफ़ी शुरू में यही समझते हैं कि हमारे म्यूज़िक जैज़ के माफिक है।
अच्छा।
तो इसलिए मुझे थोड़ा काफ़ी शुरू शुरू में उनको कहना पड़ता था और हम काफ़ी समझाए उन लोगों को कि थोड़ा बहुत मिलता जुलता तो ज़रूर है, लेकिन हमारा म्यूज़िक जैज़ म्यूज़िक से बहुत फ़र्क है।
हाँ ज़रूर।
क्यों? क्यों कि जैज़ जो है उसका जो बेसिस है वो अलग ही है और जो कुछ वो इम्प्रोवाइज़ करते हैं वो एक सेट थीम के ऊपर जिसको कहना चाहिए, और एक थोड़ा से दायरे में ही उनका जो कुछ इम्प्रोवाइजेशन है। और हमारा इम्प्रोवाइजेशन तो आप जानते ही हैं कि राग को भी ख्याल रखना पड़ता है। राग एक चीज़ ही ऐसा है कि जो कि स्केल सिर्फ नहीं है, मोड नहीं है, और राग के अलावा जो लय में बंधा हुआ होता है कंपोजिशन, जिसको आप थीम कह सकते हैं, जिसको हम गत कहते हैं शायद, वो एक ही चीज़ है।
जी।
वो गत यानी थीम को बेस करके जो कि राग में बंधा हुआ है, फिर सारा चीज़ को हम वो जो ताल है, जो रिदमिक साइकिल है, उस पे हम बेस करते हैं।
जी।
और वो रिदमिक साइकिल सिर्फ वन टू वन टू तो नहीं होता, हमारे आप जानते ही हैं सोलह सोलह मात्रा के बहुत बड़े बड़े रिदमिक साइकिल, फिर सात मात्रा का, दस मात्रा का, चौदह मात्रा का, तो इसमें सारा चीज़ ख्याल रख के इम्प्रोवाइज़ करना ये बहुत ही एक अलग ही चीज़ है।
हम्म।
मैं ऐसा तो कहना नहीं चाहता हूँ कि हमारा म्यूज़िक श्रेष्ठ है, ना तो ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन ये ज़रूर है कि इसके लिए बहुत ही ज़्यादा साधना चाहिए।
जी नहीं। हम्म।
और जैज़ का जो इम्प्रोवाइज़ेशन है वो एक इमोशनल इम्प्रोवाइज़ेशन है जो कि भावना से और वो लोग फीलिंग से, और फिर उसमें एक ही रस है जो इसको हम श्रृंगार रस कह सकते हैं, आदि रस, जो कि एक आदिम वृत्तियों को मतलब प्रकट करता है।
अच्छा। जी हाँ।
और हमारे इसमें आप देखिए तो सब किस्म के भावना हम प्रकट कर सकते हैं हमारे संगीत में, जैसा शांत रस, भक्ति रस और करुणा रस वगैरह। एक क्या कहना चाहिए, बहुत ही सबलाइम तरीके से हमारे संगीत में भी आदि रस की प्रकट करने को यह है, लेकिन बहुत ही सबलाइम है।
जी हाँ।
इतना मतलब कहना चाहिए कि इतना वाइल्ड किस्म का नहीं है, क्योंकि वो हमारे फोक म्यूज़िक में बहुत है, that wild sort of rhythm.
हम्म। जी अच्छा। जी हाँ। जी हाँ।
लेकिन हमारे शास्त्रीय संगीत में यही खास चीज़ है कि बहुत ही उसमें कंट्रोल्ड और सबलाइम तरीके से हम अपना भावना प्रकट करते हैं।
जी हाँ। जी हाँ। तभी हम तो कह सकते हैं कि अमेरिका की जनता आपका संगीत समझना चाहती है ना, और कि प्रेम भाव तो ज़रूर मिला।
बहुत ज़्यादा, हाँ, बहुत ही ज़्यादा, बहुत ज़्यादा।
जी हाँ। अमेरिका में और यूरोप में और
यूरोप में अभी तो देखिए हम अभी हॉलैंड में जो देखते हैं उसमें मैं ये समझता हूँ कि बहुत ही खुशी की बात है। यहाँ बहुत ही मतलब लोगों में यह है कि जानने का सुनने का बहुत ही इच्छा बहुत ही ज़्यादा पाई।
अच्छा। लोगों को तो अभ्यास अवश्य है ना, बहुत बार सुनने का अभ्यास।
हाँ हाँ, क्योंकि इसके कारण भी होगा मेरे ख्याल, यहाँ इंडोनेशियन म्यूज़िक का प्रचार शुरू से ही रहा, जावा बाली का, और इसलिए मेरे ख्याल एक स्वाभाविक यहाँ दूसरे जगहों से, फ्रांस से और इंग्लैंड में भी इतना नहीं था, अभी कुछ दिनों से सुनने के, क्योंकि वहाँ भारतीय इतना ज़्यादा हैं, भारतवासी बहुत ही हैं लंदन में, इसी वजह से वहाँ भी थोड़ा आजकल प्रचार हो रहा है, न तो मेरे ख्याल हॉलैंड में ज़्यादा प्रचार हमेशा रहा।
जी हाँ। जी जी। अच्छा। ये आपकी मेहरबानी है।
और पंडित जी, तो अंत में हम इस देश से आपको और श्री चतुरलाल को और श्री नोडू मलिक को सफलता चाहते हैं और शुभ यात्रा चाहते हैं और आशा है कि ईश्वर की कृपा से बहुत दिनों के बाद नहीं, लेकिन कम दिनों के बाद आप फिर इस देश से भेंट करेंगे और ज़रूर आपको यही प्रेम भाव जो आपको हुआ है आपको फिर होगा या और बहुत और होगा।
धन्यवाद।
हम आपको बहुत धन्यवाद करते हैं।
अच्छा, नमस्ते।
जय हिंद।